आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूँ आलू पालक की बहुत ही ज्यादा टेस्टी सबजी ये खाने में बहुत ही स्वादिश्ट लगती है और बनाने बहुत आसान है आप इस तरीके से बना कर देखिएगा आपको बहुत पसंद आएगी तो चलिए हेल्दी स्वादिश्ट आलू पालक की सबजी बनाते हैं इसके लिए पालक मैंने लिया है 300 ग्राम इनको दो तीन बार धुलने के बाद इनको मैंने काट लिया है थोड़ा मोटा मोटा ही रखेंगे दो बड़े साइज के आलू है इनको मैंने अच्छे से धुलने के बाद छिल लिया है और छिलने क जीरा, दो हरी मिर्च, दो साबूत लाल मिर्च ली है इन्हें भी डाल देंगे इन्हें हम बीना पानी डाले दरदरा पीस लेंगे देखिए इस तरह से अब इसी जार में हम तो टामाटर को काट कर डालेंगे और इन्हें भी हम पीस लेंगे बहुत महीं नहीं करेंगे इस तर प्याज दाल देंगे तो एक प्याज को मैंने बारी कट कर लिया है इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे यह पीसे हुए मसाले इन मसालों को हम प्याज के साथ थोड़ी देर भूनेंगे जिससे इनका कच्छा फ्लेवर निकल जाए और प्याज भी अच्छे से भून जाए दो से तीन मिनट भुनने के बाद देखिए प्याज भुन गया है और मसाले भी अच्छे से भुन गया है तो हम इसके अंदर आलू डाल देंगे और इसके साथ ही डालेंगे आधा चम्मच, हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसाद नमक डालेंगे और इनको अच्छे से मेक्स कर लेंगे इन्हें मिलाने के बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम टूलो कर देंगे और इन्हें धक कर थोड़ी देर पका लेंगे तीन से चार मिनट हो गए है और ये देखिया आलू सॉफ्ट हो गए है 60 परसेंट तक आलू कुख हो गए है तो हम इसके अंदर टमाटर डाल देंगे इसे के साथ हम डाल रहे हैं एक चम्मच कस्मीरी लाल मिर्ज पाउडर ये तीखा नहीं होता है और सबजी का कलर अच्छा आता है तो हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे टमाटर भी अच्छे से गल जाए और कच्छा फ्लेवर निकल जाए तो इसके लिए हम टमाटर को आलू के साथ थोड़ी देर भुनेंगे दो से तीन मिनट भुनने के बाद तमाटर भी गल गया है और आलू भी थोड़े सॉफ्ट हो गया है तो हम इसके अंदर पालक डाल देंगे अब हम इने ढग कर तीन से चार मिनट तक पकाएंगे जिससे पालक सॉफ्ट हो जाए और ये देखिए पालक भी गल गया है और आलू भी अच्छे से पक गया है तो हम इने एक बार और मिक्स कर लेंगे दो से तीन मिनट तक इन्हें चलाते हुए पकाएंगे जिसे पालक थोड़े न और नरम हो जाएं और पालक से पानी रिलेज हो जाएं तो देखिए इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी जरूद नहीं है अगर आपको और जूसी चाहिए तो दो चम्मच पानी डाल सकते हैं सब्जी बहुत ही स्वादिश लगती है और खुश्बू तो आती ही आती है टेस्ट भी बहुत बढ़े आता है तो तड़का लगाने के बाद हम इने ढग देंगे जिससे इनका फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए और दो मिनट बाद हम इने सर्प करके दिखाते हैं तो लेजिए आलू पाला की ये लाजवा आपसी सब्जी बन कर तयार है रोटी पराठे चावल या किसी भी चीज के साथ इने सर्प कर ये बहुत ही स्वादिश लगते हैं रेस्पी जरा भी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब करना ना फिर मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ धन्यबाद